अब हम बात कर लेते हैं आज के टॉपिक के बारे में। ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से, और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इससे। 11th मैन के जो सवाल हैं वो क्या हैं, ये 11वां आदमी के जो सवाल हैं वो क्या हैं, और 11वें आदमी का जो मैंने आपको बताया और क्या मतलब ये टाइटल क्यों दिया है पता है। सबसे पहले इसको बताता हूं ये टाइटल क्यों दिया है। यूएस आर्मी के अंदर मैंने कभी रीड किया था किसी बुक के अंदर, यूएस आर्मी के अंदर उनकी जो टीम होती है, कोर टीम जो प्लानिंग करती है किसी के ऊपर अटैक करना है, वॉर की प्लानिंग करनी है, या उनके ऊपर किसी ने अटैक कर दिया उसकी प्लानिंग करनी है, या नॉर्मल रूटीन के अंदर कोई उनके कोई और काम है जिसकी वो प्लानिंग कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, तो उस टीम जो कोर टीम होती है उनकी, उस कोर टीम के अंदर वो एक या दो या एक टीम, उस पूरी टीम के अंदर कोई एक टीम ऐसे वो रखते हैं। ध्यान से सुनना। Guruji thanks for MT, may God give you family, thank you sir, thank you. <laughs> क्या दे दिया आपने, मजा आ गया, ठीक है, thank you sir, thank you. उस कोर टीम के अंदर वो एक आदमी या एक टीम ऐसी जरूर रखते हैं जो कि उनकी हर बात को अपोज करे। समझना मेरी बात को, हर बात को अपोज करेगा मतलब वो अगर मान लो उन्होंने कोई प्लान बनाया, मान लेते हैं एक एग्जाम्पल से शुरू करते हैं, उन्होंने एक प्लान बनाया कि ओसामा बिन लादेन को पकड़ने जाना है, एग्जाम्पल, उसके लिए वो यहां छुपा हुआ है, ये प्लानिंग है, इतने लोग जाएंगे, इतने लोग नहीं जाएंगे, ऐसे जाएंगे, वैसे जाएंगे, ये बनाएंगे, पूरी उनकी ब्लूप्रिंट तैयार हो गया उनकी आर्मी का कि हाँ इसको कैसे पकड़ना है, कौन से दिन जाना है, कितने लोग जाएंगे, कौन से हेलीकॉप्टर से जाएंगे, कैसे मारेंगे, कितनी देर वापस है, पूरा ब्लूप्रिंट बना लिया उसका। उसके बाद उस ब्लूप्रिंट के ऊपर वो जो टीम है या वो जो आदमी है, अब टीम छोड़ो, एक आदमी है, वो उस एक आदमी को जो उन्होंने हायर किया हुआ या रखा हुआ उस आर्मी के अंदर, उस टीम के अंदर, उसका काम सिर्फ एक है कि इसमें ये, उसमें क्वेश्चन खड़े करना, उसमें प्रश्न खड़े करना। उस आदमी को वो चुनते हैं जो उसकी हायरिंग होती है ना, मैंने ये रीड किया था, अब कितना सच है कितना झूठा है ये नहीं पता मुझे, और लगभग हर आर्मी के अंदर ऐसा होता होगा। मैंने यूएस आर्मी के बारे में रीड किया था। उस आदमी की जो नेचर होती है ना, वो नेचर ही होती है शक्की किस्म की। उसका काम होता है कि हर चीज पे क्वेश्चन उठाना, हर चीज के, मतलब उसको ऐसे ट्रेनिंग दी होती है, उसको ऐसे बोला गया तो चाहे तुम्हें ठीक भी लग रहा है, चाहे तुम्हें ठीक भी लग रहा है, फिर भी तुम क्वेश्चन उठाओ, तुम ये कमी निकालो इसके अंदर कैसे हो सकता है, तुम इस पूरे प्लान में कमी निकालनी है तुम्हारे को कि कैसे ये प्लान फेल हो सकता है, या इस प्लान में क्या कमी है, या इस प्लान को कैसे फेल किया जा सकता है, या कौन-कौन सी ऐसी चीजें हैं जो इस प्लान को रोक सकती हैं, ये तुम्हारे को हमारे को ये बताना है। उस, उसका नाम उस यूएस आर्मी में वो देते हैं 11th मैन।
आप रीड कर लेना, जाके गूगल मारोगे आ जाएगा। उस यूएस आर्मी के अंदर उसका नाम देते हैं वो 11th मैन, यानी कि वो ग्यारहवां आदमी जो है उसको वो हमेशा हर कोर टीम में रखते हैं, जो शक्की किस्म का सवाल उठाता है हर चीज के ऊपर। आज का जो टाइटल मैंने दिया है वो इसीलिए दिया है कि हमारे चारों तरफ हम देख रहे हैं कोरोना का भीड़ भड़का मचा हुआ है, सब तरफ ये है वो है फलाना है ढिमकाना है। तो मैं एक ग्यारहवें आदमी का सवाल पूछ रहा हूं यहां पे, मैं कोई निष्कर्ष नहीं दे रहा हूं, मैं कोई कोई डिसीजन नहीं दे रहा हूं। उस ग्यारहवें आदमी का डिसीजन देने का काम भी नहीं है एक्चुअली, उसका सिर्फ क्वेश्चन पूछने का काम है, प्रश्न पूछने का, कि तुम जो ये कह रहे हो ऐसा क्यों होगा या क्यों नहीं होगा। उस ग्यारहवें आदमी का काम केवल प्रश्न पूछने का है। और यहां पर मैं पहले ही आगे चलने से पहले आपको बता दूं, जो भी आसपास चल रहा है वो बहुत ही डिस्टर्बिंग है, देखने में डिस्टर्बिंग है, फील करने में डिस्टर्बिंग है। सारा दिन जब हम देख रहे हैं टीवी और उसके ऊपर लोग रोज हाहाकार मच रहा है, ये हो रहा है, ये बहुत ही डिस्टर्बिंग है। इस सब के बीच में sir very easy to find all gateways, thank you, thank you Bharat ji, thank you, thank you Shreshtha Virmani ji, thank you ji, thank you. उसके अंदर मेरे को जो उस ग्यारहवें आदमी को दिख रहा है वो प्रश्न पूछ रहा हूं, लेकिन इसका ये बिल्कुल मीन्स नहीं है कि आपको कोई लापरवाही करनी है या आपको किसी तरीके से उसको छोड़ देना है या ये है वो है। मेरे को इस चीज़ को लेकर के जो भी चीज़ें चल रही हैं उस चीज़ को लेकर बहुत सारे शक थे पहले भी, मैं क्लियर बता चुका हूं यहां पे पहले लाइव स्ट्रीमिंग के अंदर। आज मैंने ये डिसीजन ये लिया, सोचा कि कुछ उसको डिटेल में जाया जाए पहली बात, दूसरा उस चीज़ से आपको कुछ सिखाने की कोशिश की जाए ताकि आप कल को अपनी एनालिसिस में उसको यूज कर सको। तो <clears throat> सबसे पहले ये सेकेंड वेव जो चल रही है आप लोगों के सामने, आप देख रहे हो अभी आई एकदम से चल पड़ी। एक उस ग्यारहवें आदमी का एक सवाल आया, वो ग्यारहवां आदमी जो है वो इन सब चीजों को देख के एक सवाल पूछ रहा है। <clears throat> उसका सवाल ये है कि आप ध्यान से सुनना मेरी बात, कि आज से करीबन एक महीना पहले तक, डेढ़ महीने मतलब मार्च बीस, अठारह बीस मार्च तक लगभग सब कुछ ठीक ठाक था। कुल मिला के पिछले बीस बाईस दिन हुए हैं, बीस बाईस तीस दिन हुए हैं, एक महीना हुआ मान लो, एक महीना हुआ है। <clears throat> इस एक महीने के अंदर हम देख रहे हैं कि केसेस जो हैं वो मल्टीफोल्ड, यानी कि कहाँ दस बीस हजार केस आ रहे थे और आज तीन लाख साठ हजार सत्तर हजार केस आ रहे हैं, जो सबके सामने है। लेकिन इसमें उस ग्यारहवें आदमी का क्वेश्चन ये है कि ये संभव कैसे हो गया ये संभव कैसे हो गया कि पूरे हिंदुस्तान में, पिछली बार जो वेव आई थी कोरोना की, उसके अंदर एक पार्ट्स में थी कि एक जगह हुई, दूसरी जगह नहीं हुई, तीसरी जगह नहीं हुई, चौथी जगह नहीं हुई, जो भी हुई, उसका लॉकडाउन हो गया, उसके बाद चीजें वहीं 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 रह गई, वहीं वहीं। इस बार आप देख रहे हो कि सब कुछ एकदम से शुरू हुआ और एकदम से फैल गया। लेकिन क्वेश्चन ये है उस ग्यारहवें आदमी का कि आप जब उसका ग्राफ देखोगे, चार्ट चार्ट पढ़ने वाला आदमी हूं मैं तो, आप भी चार्ट पढ़ते हैं, आप उसका ग्राफ देखिए जाके, लगभग एक ही डेट मिलेगी आपको, एक ही डेट मिलेगी लगभग आपको जहां से वो राइज स्टार्ट हुआ होगा, लगभग हर स्टेट में, लगभग नहीं ऑलमोस्ट हर स्टेट में, महाराष्ट्र में, दिल्ली में, यूपी में, मेघालय तक में, छोटी सी जो स्टेट है ना उसके अंदर भी, मतलब 99% स्टेट में वो एक दिन ऐसा है, कोई एक हफ्ता कह लो, जिस दिन ये स्टार्ट हुआ है तेजी से, और उसके बाद में लगभग हर स्टेट के अंदर मल्टीफोल्ड उसके रिजल्ट आने लगे। तो वो ग्यारहवें आदमी का जो क्वेश्चन है वो ये है कि कोरोना कोई गैंग है, कोई कोई आतंकवादी गिरोह है, कोई टेररिस्ट है जिसने प्लानिंग की, प्लानिंग की जिसने कि सब कुछ एक ही दिन स्टार्ट करेंगे, ऑन ऑफ का बटन ऑन करा, आज से स्टार्ट कर दो, और पूरे इंडिया में एक जगह एक ही साथ, पूरे इंडिया में एक साथ। महाराष्ट्र में शुरू होता, उसके बाद 20-25 दिन बाद यूपी में आता, फिर यूपी में शुरू होता, फिर भी 5-10 दिन बाद एमपी में जाता, ये होता, वो समझ में आती है कि हाँ लोग ट्रैवल कर रहे हैं, इधर से उधर जा रहे हैं। एक ही दिन स्टार्ट हुआ और स्पीड बढ़ती गई अगले दिन से। तो कोरोना कोई आदमी है, कोई गैंग है, कोई सरकार है, कोई आतंकवादी गिरोह है, कौन है ये जो इतनी प्लानिंग, जबरदस्त प्लानिंग है, मतलब एक साथ स्टार्ट हो रहा है सब कुछ। आप लोग सुन पा रहे हैं मुझे? चैट वगैरह रुक गई मुझे लग रहा है, चैट रुक, अगर सुन पा रहे हैं तो लिख के बता दीजिए। कोई गिरोह है एक ही दिन स्टार्ट करेगा सब कुछ? इसका मतलब यह है कोई ना कोई ऐसी चीज जरूर है जो इस सारे स्टेट्स के अंदर, पूरे इंडिया के अंदर कॉमन है, पूरे इंडिया में कॉमन है एक चीज, तभी एक ही दिन स्टार्ट हो सकता है, वरना एक दिन तो कोई स्टार्ट हो, मतलब यह कि पूरे हिंदुस्तान के लोगों ने एक ही दिन गलती करी। कोई नेशनल इवेंट हुआ है क्या हमारे यहां पे? कोई कोई नेशनल इवेंट हुआ है क्या हमारे यहां? कोई नेशनल इवेंट मतलब हर आदमी हर स्टेट, एक यहां बैठा है, एक चेन्नई में बैठा है, एक कहां बैठा है, हर आदमी ने एक ही दिन गलती करी।
एक ही दिन गलती करी हर आदमी ने, क्योंकि अब उसके होने की साइकिल है। अब अगर मान लो किसी दिन हुआ, चार पांच दिन बाद केसेस बढ़ने शुरू हो जाएंगे, तो लगभग एक ही टाइम पे बढ़ने का मतलब सबने एक ही टाइम पे गलती करी होगी तो ही बढ़ सकते हैं। या दूसरी चीज, ये कोरोना ये डिडक्ट कैसे होता है? ये टेस्टिंग किट से। या वो ग्यारहवां आदमी पूछ रहा है, या जो, जो टेस्टिंग किट पूरे इंडिया में जो जाती है, जो कंपनियां बनाती हैं, कहीं उस टेस्टिंग किट के अंदर तो कोई हेरफेर नहीं है? ये वो ग्यारहवां आदमी पूछ रहा है, मैं नहीं पूछ रहा। उस टेस्टिंग किट में तो कुछ ऐसा नहीं किया गया है जानबूझ के या अनजाने में जिसने उसी दिन सारे रिजल्ट देने शुरू करे वैसे से, क्योंकि मौसम तो खांसी जुकाम का चल ही रहा है, खांसी जुकाम का सीजन तो ये होता ही है, नॉर्मली सीजन होता है, हर साल ही होता है, आज बचपन से हम भी देखते आए हैं, मौसम चेंज होता है तो होता ही है खांसी जुकाम का सीजन। उस खांसी जुकाम के अंदर आप टेस्ट कराने गए तो जो जेन्युइन केस है वो तो हैं, जो जेन्युइन केस हैं तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट जो भी हैं वो हैं। उसके अलावा ऐसा तो नहीं है कि अनजेन्युइन केस भी आ रहे हैं उसके अंदर, किट के अंदर। इसकी संभावना कितनी है? ये वो ग्यारहवां आदमी पूछ रहा है कि एक ही साथ एक ही समय पे शुरू होने का मतलब यह है कि कहीं ना कहीं वो किट जो है उस किट में तो कहीं कोई हेराफेरी नहीं करी गई है। और मैं साफ बता दूं, ये किसी सरकार के बस की चीज नहीं है, ये भूल जाना आप, क्योंकि सरकार के बस की चीज होती तो हिंदुस्तान की सरकार के यूएस वाले परेशान बैठे हैं, वहां भी उनके वहां भी आई, यूरोप वालों में आई। इसका मतलब ये और कोई कहीं और कोई सिंडिकेट तो नहीं है, मतलब ये वो 11th मैन पूछ रहा है। ये इस पूरी चीज के ऊपर उसका एक सवाल है, नन्ना सा, छोटा सा सवाल, मासूम सा ये सवाल है, बाकी आपका डिसीजन है। दूसरा सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हिंदू पूरे वर्ल्ड के अंदर सेकंड, अ, फर्स्ट पॉपुलेटेड जो कंट्री है चाइना, जहां से ये वायरस बाहर निकला, वहां पर कोई second wave, third wave, fourth wave, fifth wave कोई नहीं आई, वहां पर कोई नहीं आई। चरणजीत सिंह जी कैसे रोटेट करें? सर मैं बता दूंगा, अभी मैं कोई टॉपिक दूसरा ले रखा है, मैं बता दूंगा, अभी मैं, आप दोबारा पूछ लीजिएगा, मैं बता दूंगा। वहां पर कोई सेकंड वेव, थर्ड वेव नहीं आई, कुछ नहीं आया वहां पे। मैं अभी डेटा चेक कर रहा था, चाइना के अंदर कोरोना जिस दिन से शुरू हुआ है उसके यहां पे जो डेटा उन्होंने दिया है वो चार हजार लोगों की डेथ हुई है केवल वहां पे।
ओनली फोर थाउज़ेंड वर्ल्ड की नंबर वन पॉपुलेटेड कंट्री है वो। वहाँ पे कोरोना पैदा हुआ, सारे लोग ट्रैवल करते हैं वहाँ पे। ऐसा नहीं है चाइना के लोग बाहर जाते हैं, यूएस के लोग भी चाइना जाते हैं। ऐसा तो है नहीं कि नहीं जाते होंगे, यूएस के लोग भी तो चाइना जाते हैं। वहाँ पर केसेस क्यों नहीं बढ़ रहे? या अगर आप दूसरी बात यह कहोगे, कोई आदमी कह सकता है ये कि सर चाइना ना अपने नंबर नहीं बताता, चाइना अपने नंबर नहीं बताता, होंगे वहाँ पे, बोल सकते हो ये बात आप। लेकिन अगर चाइना अपने नंबर नहीं बताता तो सारी वर्ल्ड की जो कंट्रीज़ हैं उस पर ट्रैवल बैन क्यों नहीं कर रही कि भाई तुम अपने नंबर बताओ, कहीं तुम्हारे यहाँ अगर केसेस ज्यादा हुए तो तुम अपना वाला जो हमारे यहाँ भेज दोगे कोरोना दोबारा। कोई ट्रैवल बैन नहीं है उसके ऊपर। ये US, Europe, Australia, Germany, France, Japan, सब जगह से चाइना से ट्रैवलिंग हो रही है नहीं हो रही? ये क्यों अलाउ कर रहे हैं उसको? और डब्ल्यूटीओ क्यों अलाउ कर रहा है उसको जब वो डेटा रिलीज नहीं कर रहा तो? क्यों क्यों नहीं? ये वो ग्यारहवां आदमी पूछ रहा है, ये वो ग्यारहवां आदमी पूछ रहा है कि ऐसा क्यों है। एक वो 11th मैन पूछ रहा है कि चाइना के पास क्या कोई Covid की एंटीडोट होने की संभावना है? क्योंकि सुनने में तो यही आता है चाइना ने ये मैन्युफैक्चर किया है ये वायरस। तो जो आदमी शैतान को बना रहा है, शैतान को मारने की दवाई क्या उसने पहले बनाई थी? संभावना तो है। ग्यारहवां आदमी पूछ रहा है कि क्या एंटीडोट है चाइना के पास इसकी? एंटीडोट कह रहा हूँ, वैक्सीन नहीं कह रहा, एंटीडोट मतलब जिसको हो गया उसको लगाओ तो मर जाए वो, ये बात। क्योंकि उसके कई प्रूफ मिलते हैं। पूरे वर्ल्ड में एक भी टॉप लीडर जो है, जो टॉप जगहों पे बैठे हैं, उनकी किसी की कोरोना की वजह से डेथ नहीं हुई है। टॉप लीडर कह रहा हूँ, एक की भी कोरोना की वजह से कोई बहुत ज्यादा तकलीफ नहीं आया वो आदमी। एक खाली यूके वाले जो हैं वो आए थे एक दो बार, लेकिन वो ठीक हो गए उसके बाद। और ट्रंप साहब गए, तीन दिन गए, तीन दिन बाद वापस आ गए। पता नहीं तीन दिन में कौन सा कोरोना ठीक होता है, मुझे तो पता ही नहीं, आज तक तो बताया नहीं। उन्होंने कह रहे चौदह चौदह दिन लगते हैं। क्या दिया उनको उन्होंने, कौन सा इंजेक्शन दिया पता नहीं। तो ये ग्यारहवें आदमी के सवाल हैं। और एक सबसे बड़ी और क्वेश्चन कि जिस दिन आप जो चार्ट देखोगे इंडिया का, जहाँ रेट बढ़ने शुरू हुए, नंबर बढ़ने शुरू हुए, जब जो Covid के जो नंबर जो हैं वो बढ़ने शुरू हुए, जब उस दिन आप देखेंगे कि रिकवरी यानी कि जो लोग ठीक हो रहे हैं, जो लोग उससे ठीक हो रहे हैं, लगभग उसी दिन से उनके नंबर भी उतने आने शुरू हो गए।
मतलब अगर किसी को कोरोना हो गया है तो उसको पांच दस दिन तो लगेंगे ठीक होने में। लेकिन आप ये सोच, मतलब आज की डेट में, आज का जो डेटा आया उसमें two lakh thirty four thousand, two lakh ऐसे ही कुछ लोग ठीक हुए, रिकवर किए हैं। मतलब रिकवर किए का मतलब आज से दस पंद्रह दिन पहले उनको कोरोना हुआ होगा तो ही रिकवर किए हैं वो। ऐसा तो हो नहीं सकता कि अभी नहीं हुआ। आज से बारह पंद्रह दिन पहले दो लाख टोटल नंबर भी नहीं थे, टोटल नंबर भी दो लाख नहीं थे आज से दस दिन पहले। फिर ये दो लाख लोग ठीक कैसे हो गए? ये वो ग्यारहवें आदमी के सवाल हैं, पता नहीं अब इसमें सच्ची बच्ची क्या है, मुझे पता नहीं है। तो अब इसकी वजह एक और तो नहीं है कहीं। पिछली बार जो नंबर हमारे यहां आए थे, जो आ रहे थे हमारे यहां नंबर, हमारे पास इतनी टेस्टिंग ज़्यादा नहीं होती थी। अभी क्या है, ज़्यादा टेस्टिंग हो रही है और वो किट जो टेस्टिंग किट है, अगर उसमें किसी ने जानबूझ के डेलिबरेटली कोई छेड़खानी करी है जिसमें पॉजिटिविटी ज़्यादा है, तो ये किस, तो ये ऐसा हो सकता है, नहीं हो सकता? ग्यारहवें आदमी के सवाल है ये, पता नहीं हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। इस समय जो कोरोना को लेकर के जो प्रोटोकॉल्स बनाए जा रहे हैं, ये जो डब्ल्यूटीओ बना रहा है, इंडियन गवर्नमेंट बना रही है, यूएस की गवर्नमेंट बना रही है, ये कौन बना रहा है प्रोटोकॉल और किस बेस के ऊपर बना रहा है ये प्रोटोकॉल? ये कहानी जो है ये मेरे को थोड़ी सी, मतलब उस ग्यारहवें आदमी को समझ में नहीं आ रही है कि एक आदमी गाड़ी के अंदर बैठा है, मास्क लगाया नहीं है उसने, तो उसको आप रोक के मारो पीटो चलान करो, और एक आदमी, पांच का आदमी खड़े होकर गोलगप्पे खा रहे हैं, उनको कोई कुछ नहीं होगा। ये एक जनरल, एक तो ये तो बहुत छोटा सा है, और प्रोटोकॉल बहुत सारे हैं, बहुत सारे प्रोटोकॉल्स और हैं जो कौन डिजाइन कर रहा है, कौन डिजाइन कर रहा है वो प्रोटोकॉल कि हाँ इस ढंग से होना चाहिए, इतने दिन के अंदर ये किट में ये रिजल्ट आएंगे, वो दवाई देनी है, ये दवाई देनी है, ऐसा करना है, वैसा करना है। इसमें डब्ल्यूटीओ का रोल क्या सस्पेक्टेड नहीं है? क्यों, क्यों कह रहा हूं मैं इसलिए, क्योंकि डब्ल्यूटीओ पिछले 1999 में भी इस तरह की सस्पेक्टेड चीजों में पकड़ा गया था और उसके प्रेसिडेंट को रिजाइन भी देना पड़ा था और जुर्माना भी हुआ था, मेरा ख्याल एच वन एन वन के टाइम पे या सार्स के टाइम में। ये सब कुछ है वेबसाइट, आप जाके जाके गूगल मारोगे है। डब्ल्यूटीओ के प्रेसिडेंट को रिजाइन भी देना पड़ा था और इसी तरह की एक्टिविटी के अंदर सेम। ये प्रोटोकॉल कौन बना रहा है सारे के सारे, और उसको आंख बंद करके क्यों फॉलो किया जा रहा है सबकी तरफ से? इन प्रोटोकॉल्स को क्यों फॉलो किया जा रहा है सबकी तरफ से?
हर एक को मास्क पहनना ज़रूरी है, ये है, वो है। एक ग्यारहवें आदमी का क्वेश्चन ये, ज़रूरत से ज़्यादा मास्क पहनने से तो दिक्कत नहीं आ सकती कहीं। ज़रूरत से ज़्यादा मास्क अगर आप पहनोगे तो दिक्कत नहीं आ सकती क्या? कोई इसका डॉक्यूमेंटेड प्रूफ है कहीं पे? डॉक्यूमेंटेड प्रूफ है कहीं पे? स्टडी हुई है कोई कि अगर ज़रूरत से ज़्यादा आदमी मास्क पहनता है, क्योंकि वही कार्बन जो डाइऑक्साइड वो छोड़ रहा है, वो उसी को अंदर ले रहा है वो, उससे नुकसान नहीं हो सकता ज़्यादा। कहीं ऐसा तो नहीं है ये जो केसेस ज़्यादा आ रहे हैं, कुछ आ रहे हैं इनके अंदर आधे से ज़्यादा केसेस वो हों जिनको छाती में लंग्स की बीमारी है या जिनके अंदर कुछ दिक्कत हो गई है सांस फूलने की, उनको मास्क की वजह से हो रही हो? कोई स्टडी की है किसी ने इसके ऊपर? कुछ नहीं है। एक दवाई जो आजकल काफ़ी ज़्यादा डिमांड में है, रेमडेसिविर, कौन सी दवाई है वो? मैं सीडीसी की वेबसाइट पे जाके देख रहा था, उनके पास उनका जो पीछे रिपोर्ट है सीडीसी की और एक और रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट के अंदर ये बताया गया कि इस दवाई को लेने के बाद में 100 आदमी अगर लेते हैं तो 14 की डेथ होती है। 100 आदमी अगर लेते हैं तो डेथ रेशियो एक्चुअली 14 परसेंट के आसपास है, 12 से 13 परसेंट के आसपास। अब वो उसकी वजह से होती है नहीं होती वो बात नहीं है, लेकिन होती है। और जो फ्लू है, जो कि फ्लू, क्योंकि ये भी तो फ्लू है कोरोना, इस फ्लू के अंदर पूरे वर्ल्ड में जो डेथ का रेट है वो 0.1 परसेंट है, यानी 1000 लोगों को होगा तो एक की डेथ होगी। और उस दवाई के अंदर लेने से 12 से 13 परसेंट लोगों की डेथ तो वो खुद क्लेम कर रहे हैं। तो कहीं ऐसा तो नहीं है, ग्यारहवें आदमी का सवाल है कि कोरोना से आदमी नहीं मर रहा है, कोरोना की दवाई से मर रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा? इस पर स्टडी करने की जरूरत है, बस सीधी सी बात है, बाकी तो क्या है, ढूंढो इसको, स्टडी करो। एक डेटा और मैंने पहले भी शेयर किया था, पिछले साल 2019-20 के अंदर यूएस की सीडीसी की साइट के ऊपर डेटा है, उनके पिछले 4-5 सालों का डेटा कि हर साल नॉर्मल इन्फ्लुएंजा जो फ्लू होता है उससे 6 से 8 लाख लोगों की डेथ होती थी हर साल। हर साल 6 से 8 लाख लोगों की डेथ होती होती थी। इंडिया में भी यह आंकड़ा 6 से 8 लाख है नॉर्मल, हर साल जो नॉर्मल फ्लू है उससे हर साल 6 से 8 लाख लोगों की डेथ होती थी। अभी जो मैं डेटा देख रहा हूं, मेरे बिल्कुल सामने डेटा है इस समय, यूएस के अंदर टोटल जो Covid से डेथ हुई है, Covid से जो डेथ हुई है वो पांच लाख सत्तर हजार डेथ हुई है टोटल, मतलब जब से Covid आया तब से लेके आज तक five lakh seventy thousand death हुई है टोटल। तो वो ग्यारहवां आदमी ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो 8 लाख डेथ पहले फ्लू से हुआ करती थी नॉर्मल, ये पांच लाख सत्तर हजार उसके ऊपर है या ये उसी के बीच में है?
ये उसके ऊपर है क्या या उसी के बीच में है ये? इसका जवाब दे दे कोई मुझे। इंडिया में अभी तक टोटल जो डेथ हुई है कोरोना से जो क्लेम करी जा रही है वो हुई है one lakh ninety five thousand, ये कल तक का डेटा है। नौ इंडिया के अंदर हर साल नॉर्मल फ्लू से सात से आठ लाख लोगों की डेथ होती थी। तो कृपया गवर्नमेंट के लोग जो बताने की कृपा करें कि ये जो एक लाख पचानवे हजार या दो लाख जो कोरोना की डेथ है ये उसके टॉप मतलब उसके ऊपर है या वो अंदर ही है उसके? इसका जवाब भी दे दें एक बार। क्वेश्चन है ये एक कि यूएस में करीबन पौने छह लाख लोग उस आठ के ऊपर डेथ हुई है या आठ के अंदर ही है वो? तो फिर ये कैसे कहेंगे कोरोना नॉर्मल फ्लू से भी होती थी डेथ? तो कहीं ये कोई बड़े किसी व्यापार का हिस्सा तो नहीं है? ये ग्यारहवां आदमी पूछ रहा है, ये कहीं किसी बहुत बड़े व्यापार का हिस्सा तो नहीं है जिसमें दुनिया की कोई सरकार इंक्लूड ना हो शायद, लेकिन कोई और कोई बहुत बड़ा सिंडिकेट इंक्लूड हो? क्योंकि सरकारों के बस की चीज नहीं है ये, क्योंकि दवाइयों के पैसे तो सरकार दे रही है, दवाइयों के पैसे तो सरकार ही दे रही है, तो वो क्यों करेगी ऐसा काम? नुकसान भी खुद भोग रही है, जीडीपी का नुकसान भी कर रही है, तो सरकार नहीं कर रही है, कोई और कोई सिंडिकेट हो सकता है, नहीं हो सकता। जो टेस्टिंग किट बनाते हैं लोग वैक्सीनेशन में, ये वो ये सारे कोई हो सकता ही नहीं हो सकता। मतलब एक क्वेश्चन है खाली कि हो सकने की संभावना कितनी है। एक क्वेश्चन और है उस ग्यारहवें आदमी का, जो ये प्रोटोकॉल बनाया गया है, जो मैंने अभी पीछे डिस्कस किया आपसे अभी थोड़ी देर पहले, किसने बनाया ये प्रोटोकॉल कि जो आदमी की डेथ कोरोना से होगी उसका रिश्तेदार उसके पास जा नहीं सकता, उसे छू नहीं सकता, उसे देख नहीं सकता, उससे कोई कहानीबाजी नहीं कर सकता, उसे कुछ नहीं कर सकता, मतलब उसको हाथ भी नहीं लगाने देंगे, देखने भी नहीं देंगे, उसे उठा के ले जाएंगे और उसे जला देंगे या दबा देंगे, जो कर देंगे। किसने बनाया ये प्रोटोकॉल और सारे लोग आंखें बंद करके क्यों माने जा रहे हैं इसको? आप एक, एक तरफ तो आप कहते हो ये रेस्पिरेटरी डिजीज है, एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलती है, और ये कहते हो कि खाली संपर्क में आने से नहीं फैलती है, दस पंद्रह मिनट अगर आप उसके संपर्क में रहते हो तो फैलती है, और आपने मास्क लगाया हुआ है तो नहीं फैलती है, सामने वाले ने नहीं लगाया तो बहुत ज्यादा संभावना है कि नहीं फैलेगी। बोलते हो ना ये बात? ये जिंदा आदमियों के लिए जो सांस ले रहे हैं, एक आदमी मर गया और वायरस की टेंडेंसी होती है कि वो शरीर से बाहर नहीं आता, वो अंदर ही रहता है, और जैसे आदमी मरता है उसकी डेथ हो जाती है उसके अंदर।
उसकी डेथ हो जाती है उसके अंदर। उस आदमी को जिसकी सांस बंद हो गई, उसके पास उसके रिश्तेदारों को क्यों नहीं जाने दिया जा रहा? वो फैला देगा कोरोना। या तो आप ये प्रूफ करो कि टच करने से फैलता है, प्रूफ करो आप कि टच करने से फैलता है, और टच करने से नहीं फैलता तो उस मुर्दे को मास्क पहना दो। अगर तुम्हें इतना डर है तो वो छींक ना दे कहीं, अगर तुम्हें इतना ही डर है कि वो मुर्दा छींक ना दे कहीं, उसको मास्क पहना दो, उसके रिश्तेदारों को हाथ तो लगा दो। और ये मैं क्यों कह रहा हूं पता है आपको? हंसी मजाक की बात नहीं है सर ये। इसके पीछे ह्यूमन पार्ट्स की ट्रैफिकिंग, ह्यूमन पार्ट्स की स्मगलिंग का बहुत बड़ा माफिया एक्टिवेटेड है इस समय। एक आदमी हॉस्पिटल के अंदर गया, Covid के नाम पे उसको, उसको कुछ था या नहीं था, Covid के नाम पे डेथ करवा दी उसकी। उसके बाद रिश्तेदारों को मिलने नहीं दिया, उसके उसके पार्ट्स निकाल लिए और उसको जाके जला दिया या दफना दिया या कुछ भी कर दिया। कोई प्रूफ ही नहीं है, कोई प्रूफ ही नहीं है। वरना आज से पहले किसी की डेथ हो जाए, बाकायदा अगर ऐसी डेथ हो तो उस, उस बॉडी देखते थे, बंदे लेके जाते थे घर पे, उसका पोस्टमार्टम होता है। यहां ना पोस्टमार्टम ना मार्टम ना लेना ना देना ना तुझे देखना ना मुझे देखना, सीधा जाओ जला दो। अगर उसके पार्ट्स निकाल लिए हो तो, अगर उसके पार्ट्स निकाल लिए हो तो। और सर मैं ये बोल रहा हूं पूरी जिम्मेदारी के साथ कि ऐसा हो रहा है। ये वो ग्यारहवां आदमी बोल रहा है, ऐसा हो रहा है। और होना बहुत आसान कर दिया ना एक्चुअली, क्योंकि प्रोटोकॉल ऐसा बना दिया। ये प्रोटोकॉल कौन डब्ल्यूटीओ बना रहा है बैठ के, और क्यों बना रहा है? कोई बेसिस है उस प्रोटोकॉल का? क्यों बना रहा है ऐसा प्रोटोकॉल कि जो आदमी डेथ हो गया उसको तुम छू नहीं सकते? अरे क्यों नहीं छू सकते उसको? वो छूने से फैल जाएगा क्या? जलाने वाले भी वो पहन पहन के जला रहे हैं, बताओ। जलाने वाले पीपी किट पहन पहन के जला रहे हैं। आग में जलने के बाद बाहर निकल जाएगा वायरस, और बाहर निकल जाएगा तो जो आदमी जला रहा है उसको छोड़ो, फिर तो, फिर तो हवा में फैलेगा, फिर तो और भी लोगों को हो सकता है। जलाने भी मत दो उसको, जलाने मत दो उसको, कुछ मत करने दो फिर तो, क्योंकि फैलने तो कैसे ही फैल सकता है। फिर आप कह रहे हो सांसों से रेस्पिरेटरी डिजीज है ये, अब मौत के बाद कैसे फैल जाएगा उसके अंदर से? इस चक्कर में आप उनके रिश्तेदारों को साथ नहीं जाने दे रहे, रिश्तेदारों को साथ नहीं जाने दे रहे, तो उसमें आप ह्यूमन पार्ट्स की स्मगलिंग का रास्ता खोल दिया आपने पूरा। उन बंदों को कोई दिक्कत ही नहीं अब तो। सो, स्वस्थ सर, ये बिल्कुल रियल एग्जाम्पल बता रहा हूं आपको। ये मेरे एक हैं बंदे, छोटे शहर के अंदर उन लोगों ने जवान आदमी को हॉस्पिटल में दाखिल कराया, किसी को उसका टेस्ट कराया, Covid था।
उसको हॉस्पिटल में दाखिल कराया। एक दिन हॉस्पिटल में रहा, अगले दिन उन्होंने कह दी डेथ होगी उसकी। ये रियल बता रहा हूँ, ये किसी किताब में लिखा हुआ या अखबार में से पढ़ के नहीं बता रहा, ये अपने साथ हुआ हुआ एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। तीसरे दिन बोल दिया डेथ हो गई उसकी। उसके घर वाले, वो पूरा छोटा सा गाँव था, वो घर वाले पहुँच गए जी हाँ डेथ हो गई तो बॉडी दो हमारे को। उन्होंने कहा बॉडी नहीं देंगे जी हम, क्योंकि हमारे पास प्रोटोकॉल ऐसा है, बॉडी नहीं। गाँव वाले इकट्ठे हो गए, सारे लठ लूट लेके पहुँच गए वहाँ पे। हॉस्पिटल था, उन्होंने क्या जान छुड़ाओ दो, अब दे दी बॉडी। वो लेके छोटे हॉस्पिटल में गए, वहाँ देखा आदमी ज़िंदा था। बॉडी को लेके छोटे हॉस्पिटल में चले गए वो, देखा आदमी ज़िंदा था, उसको बेहोशी की दवाई दे रखी थी कोई। बाद में उनसे पूछा जाके, कह रहे हमने तो देखा था उस समय तो साँसें चल नहीं रही थी। बताओ, अब अगर वो बंदे अपने बॉडी लेने नहीं जाते या लेके नहीं आते, कल को उसी जवान लड़के के उसको मार करके उसके पार्ट्स निकाल के उसको जला देते, तो किसके पास प्रूफ रहता? और इन चीजों के दाम इंटरनेशनल बाजारों में क्या है पता है आपको? लिवर, किडनी, हार्ट, आईज, और वो भी जवान आदमी के। और जवानों के साथ हो रहा है ज्यादातर ऐसा, और छोटी जगहों पे ज्यादा हो रहा है। मतलब ऐसा ऐसा सुनने में आया, ऐसा नहीं कि सबके साथ हो रहा होगा, लेकिन ये चीज है और इसी प्रोटोकॉल की वजह से है। ये ग्यारहवें आदमी के सवाल हैं कि ये सारा कुछ जो हो रहा है उसके लिए क्यों, मतलब ऐसा क्यों किया जा रहा है। और ये एक बात मैंने पहले भी बोली थी, ये जो टीवी में सारा दिन आगे रनिंग कमेंट्री चलती है मैच की तरह, इसको चलाने की क्या जरूरत है? एक्चुअली में ज्यादा लोग पैनिक से मर रहे हैं। मेरे को अभी तीन दिन पहले पता चला, एक आदमी अच्छा भला था, उसकी Covid की रिपोर्ट आई, दिक्कत थी उसमें, उसको पॉजिटिव रिपोर्ट आई, थोड़ी सी उसको दिक्कत फील हो रही थी, तो घर वालों ने कहा चलो हॉस्पिटल में दाखिल कराते हैं। हॉस्पिटल में उसको लेके जा रहे थे, हॉस्पिटल में वो जा रहा था, बाहर से बॉडी निकल रही थी एक अंदर से, वो बॉडी को देख के हार्ट अटैक हुआ, वहीं मर गया वो। क्योंकि सारा दिन खबर सुन रहे हैं यहाँ पे, ऑक्सीजन की कमी हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, फलाना हो रहा है, मर रहे हैं लोग, लाशें जलाने के लिए जगह नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। ये रनिंग कमेंट्री चलाने की इजाजत कौन दे रहा है इनको? ठीक है, आप खबर दिखानी है, दिन में दो बार तीन बार अपडेट दिखाओ, बात खत्म। हर शमशान की फोटो खींच रहे हैं जा जाके। अरे हर एक आदमी का दिल मजबूत नहीं होता भाई, होते हैं हल्के दिल वाले भी लोग, उनको कुछ हो ना हो इसको देख के मर जाएँगे वो, और फिर तुम कहोगे Covid से मर गया।
और एक बात और, हिंदुस्तान के अंदर एक सबसे बड़ी चीज ये है कि पॉलिटिक्स इतनी गंदी है ना, इतनी गंदी पॉलिटिक्स है, मैं बता नहीं सकता आपको। कोई आदमी अच्छा कर रहा है, कोई आदमी खराब कर रहा है, हर आदमी कीड़े निकालेगा उसके अंदर। पहले कह रहे थे वैक्सीन, बीजेपी की वैक्सीन हम लगवाएंगे नहीं, अब कह रहे वैक्सीन वैक्सीन नहीं दे रहे तुम हमारे को। उससे पहले कह रहे थे राज्यों को लेने दो, हम अपने आप कंपनियों से ले लेंगे, तुम हम पे थोप क्यों रहे हो। अब कह रहे तुम हमारे को दे दो, वो कंपनी तो महंगा दे रही है ये। और एक वो बंटी बबली है, वो सुबह उठ के रोज ट्वीट करते रहते हैं, उनको कोई काम नहीं है, कोई काम नहीं है उसको, बस सारा दिन पप्पू लगा रहता है कुछ ना कुछ करने में। रोज मम्मी से कहता है मम्मी अब सुबह उठ के क्या करूँ, मम्मी कहती है बेटा एक ट्वीट कर दे, वो ट्वीट कर देता है। अकल नाम की चीज़ नहीं है उसको, सारा डेटा उल्टा पुल्टा यहाँ से उठाएगा। कल उसका एक ट्वीट आया हुआ था, इंडिया में 1.4% वैक्सीनेशन हुई है। अब लोग हंसी उड़ा रहे हैं उसके लिए, उसको फर्क ही नहीं पड़ता, बेशर्म आदमी है वो। 14 करोड़ वैक्सीन अगर हो गई 130 करोड़ की पॉपुलेशन में तो 1.4% होती है। अब मैथ में तेरे नंबर कम थे वो तो हमें पता है, लेकिन थोड़ा बहुत तो यार इतना तो आदमी को आना चाहिए, इतना तो पांचवीं के बच्चे को भी आता है। ये इन ये इन दोनों का अलग ही खेल है बंटी बबली का, ये सारा दिन लगे रहते हैं कुछ ना कुछ, हर चीज में गाली निकालेंगे। अरे भाई तुमने खुद क्या किया है? जिस अंबानी अदानी को तू तू गालियां दे रहा था उसी की ऑक्सीजन लग रही है अब सब जगह। वो तो फिर भी कर रहे हैं, तू तो कुछ कर ही भी नहीं रहा। तू किसके पास गया है? तू तो जरा से तुझे देखा बाहर कोरोना कोरोना हो गया, खुद को कोरोना करा के अंदर बैठ गया, पता नहीं है या नहीं है ये भी पता नहीं। जरा सा कुछ हल्ला गुल्ला मुझे बाहर चले जाता नानीज हाउस, वो आगे यहां पर भाषण देते हैं। ये चीजें खराब हैं। <clears throat> तो ये ग्यारहवें आदमी का जो सवाल है ना सर, अगर आप उनसे इत्तेफाक रखते हैं कुछ, यहां लिख के बता देना मुझे, कमेंट सेक्शन में बता देना मुझे। अगर इन ग्यारहवें आदमी के जो सवाल हैं उसमें आपके पास कोई सॉलिड जवाब है तो बता देना। और जो ये ग्यारहवां आदमी है ना, जो आर्मी रखती है वहां पे अपने पास, वो वो आदमी नहीं, वो आदमी नहीं रखती जो हर चीज में मीन मेक निकाले, वो आदमी रखती है जो तर्क की बेस पे उस चीज को काटे। ग्यारहवें आदमी की जो सवाल है ना, वो राहुल गांधी के सवाल नहीं है कि बस हर चीज पर सवाल उठाने हैं। सवाल है तर्क की बेस के ऊपर, तर्क की बेस के ऊपर सवाल है तो तर्क है, बताओ जवाब।